पिछली वीडियो में हमने जाना था कि हमारी आयु कितनी है, हमारे साथ कोई दुर्घटना तो नहीं घटेगी, जीवन में हमें सुख कब मिलेगा, ये सब हम पिछली वीडियो में जान चुके हैं। आज के इस हम Free Wavenar में आपको बताने वाले हैं कि हमारे हाथ में लाइफ लाइन कहाँ पर उपस्थित होती है, हमारे हाथ में भाग्य रेखा कहाँ पर उपस्थित होती है, हमारे हाथ में जो हृदय रेखा है वो कहाँ पर उपस्थित होती है और इसके अच्छे होने से क्या हमारा बेनिफिट होने वाला है। हमारे हाथ में जितनी भी रेखाएं होती हैं, बेसिक से लेके एडवांस तक सब हम आपको सिखाएंगे, केवल आप हमारे साथ लास्ट तक बने रहिए। और हम अपने बारे में बताएं तो मेरा नाम है पंडित वशिष्ठ शास्त्री और हम ऐसे ही आपको सिखाने नहीं आ गए हैं। इसके लिए साथियों हमने पहले काफ़ी मेहनत की है, आठ साल हम गुरुकुल में हरिद्वार में रहे हैं, उसके बाद हम आपको सिखा पा रहे हैं, बता पा रहे हैं। सबसे पहले तो आप जहां से भी हमारी वीडियो देख रहे हैं, माता बहन वयो बुजुर्ग सभी के हृदय में विराजमान परमात्मा श्री हरि को मैं शीश झुका के नमन प्रणाम करता हूं। आज हम इस वीडियो में काफी गूढ़ रहस्य जानने वाले हैं hastrekha के विषय में, तो चलिए ज्यादा समय न गवाते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपको जो स्क्रीन पर देखने के लिए मिल रही है इसको बोलते हैं हम जीवन रेखा। जीवन रेखा का हमारे जीवन में बहुत अहम महत्व होता है, बहुमूल्य रेखा होती है, क्योंकि ये जीवन है तभी तो हमारे पास गाड़ी है, बंगला है, घोड़ा है। आज ही हमारी मृत्यु हो जाए तो कल के दिन में हमें कोई पूछने वाला नहीं है। तो इसलिए लाइफ लाइन का मजबूत होना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि लाइफ लाइन अगर डैमेज है तो हमें जीवन में रोग समस्याएं देखने के लिए मिलती हैं। इतनी ही ज़्यादा समस्या हमें जीवन में देखने के लिए मिलती हैं जितनी ज़्यादा हमारी लाइफ लाइन डैमेज होती है। इससे हम कैसे बच सकते हैं अभी वीडियो के लास्ट में बताएंगे। सबसे पहले आप ये जानिए कि हमारे हाथ कितने प्रकार के होते हैं। हाथ हमारे चार प्रकार के होते हैं और चार प्रकार से हाथ देखे भी जाते हैं। जैसे कि सबसे पहले गोलाकार हाथ होते हैं। जिन हाथों की हथेलियां गोल होती हैं वे गोलाकार हाथ कहलाते हैं। तो संपूर्ण देश के केवल दो परसेंट लोग ऐसे हैं जिनके हाथ गोलाकार हाथ होते हैं और जो बाकी बचे लोग हैं उनके हाथ चौड़ाकार चमसाकार होते हैं। पचास परसेंट लोगों के हाथ चमसाकार यानी चौड़े होते हैं। और तीसरे जो होते हैं वो मिश्रित हाथ होते हैं। मिश्रित हाथ होते हैं कि जिसमें कुछ गोलाकार कुछ चौड़ाकार। और चौथे हाथ होते हैं नुकीले, जिनको हम अभिनयात्मक हाथ कहते हैं। साथियों इन चारों हाथों में से आप बताइए कमेंट करके कि आपका हाथ कैसा है, गोलाकार है, चौड़ाकार है या नुकीला है, चमसाकार है, कैसा आपका हाथ है। उससे भी आपके बारे में बहुत कुछ बताया जाता है। फिर आपके हाथ का कलर मैटर करता है। यदि आपके हाथ का कलर गुलाबी है तो आप सौ परसेंट एक अच्छे व्यक्ति होंगे, आपका अच्छा व्यक्तित्व होगा, आपके पास अच्छा पैसा भी होगा, आपके पास अच्छी नौकरी होगी, आपके पास अच्छी पत्नी होगी, आपके पास अच्छा व्यापार होगा। लेकिन यदि वहीं पर अगर आपके हाथ का कलर पीला है तो आपको कोई ना कोई रोग देखने के लिए मिलेगा, आप जीवन में काफी संघर्ष कर रहे होंगे। उसके बाद यदि आप देख रहे हैं कि आपके हाथ में काफी सारी रेखाएं हैं और एक दूसरे को काट रही हैं, ऐसे में देखने के लिए मिलता है कि जीवन में काफी समस्याएं आती हैं। इसलिए हमारे शास्त्रों में कहा गया है अति सर्वत्र वर्जयेत, अति हर जगह वर्जित होती है, तो इसलिए अति की रेखाएं होना हाथ में ठीक नहीं है। जीवन रेखा शुक्र पर्वत को घेरती हुई आगे के लिए बढ़ती है। यदि वो जितनी बड़ी होगी उतनी ज्यादा आपकी उम्र होगी और उतने आप स्वस्थ रहेंगे, उतना ही लंबा आप जीवन जिएंगे। उसी के साथ साथ यदि आपके हाथ में दो जीवन रेखा हैं तो देखिए साथियों, दो जीवन रेखाएं नहीं होती हैं, ये सिर्फ एक भ्रांति फैलाई हुई है, क्योंकि जीवन रेखा एक ही होती है, उसके साथ में एक मंगल रेखा आ जाती है जो आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। इस मंगल रेखा को हम डिवाइन रेखा बोलते हैं, जो हमारे लिए बेहद शुभ है। अब आप इस जीवन रेखा के चार भाग कर लीजिए। अगर आपको आयु की गणना करनी है या फिर आपको सटीक भविष्यवाणी करनी है कि आपके जीवन में कब दुर्घटना घटेगी, आपके जीवन में कब आप प्लॉट लेंगे, आपके जीवन में आप कब जमीन लेंगे, आपके जीवन में आपकी कब नौकरी लगेगी, ये जानने के लिए आप इसके चार भाग कर लीजिए। सबसे पहले एक बीच में भाग कीजिए, जो इसमें आप पचास वर्ष लिखिए, उसके बीच में आप पच्चीस वर्ष लिखिए और लास्ट के भाग में आप पिछहत्तर वर्ष लिखिए, उसके बाद लिखिए आप सौ वर्ष। अब आप आसानी से पहचान सकते हैं कि हमारे जीवन में कौन सी घटना कब घटित होगी। कितनी अच्छी बात है। उसके साथ साथ अब आप देखिए आपकी जीवन रेखा आगे जाती हुई यदि उसमें से कुछ ब्रांचेस ऊपर के लिए निकल रही हैं तो ये राजयोग बनाती हैं, ये आपके ग्रोथ की रेखाएं हैं, ये आपके एक जीवन में आप एक दृढ़ निश्चय लेने वाले हैं, आपकी जो संकल्प की शक्ति है बहुत अच्छी है। उसी के साथ साथ यदि इसमें कुछ राहु रेखाएं काट रही हैं तो वो आपका एक ऐसा खतरनाक समय निकलेगा जो आपको जीवन भर याद रहेगा। उसके बाद यदि यहाँ पर कोई money triangle बन रहे हैं तो कोई प्रॉपर्टी लाभ, कोई आर्थिक लाभ आपको अचानक धन लाभ देखने के लिए मिलेगा। आपकी जीवन रेखा पर कोई मछली का साइन जिस समय बनेगा आपको उस समय बहुत बड़ा बेनिफिट मिलेगा। यदि आपकी जीवन रेखा पर कोई काला तिल देखने के लिए मिल रहा है तो ये बिल्कुल भी सही नहीं है, क्योंकि काला तिल आपकी आंखों में समस्या दे देगा। वो जिस अवस्था में आपके पास आएगा वो आंख में आपके चश्मा लगा देगा, आपको आंख की परेशानी दे देगा। इसलिए काला तिल होना अच्छा नहीं है। लेकिन वहीं पर लाल तिल आ जाए तो ये अचानक से आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट देगा, आपके जीवन में खुशहाली भर देगा। उसी के साथ साथ हमारे हाथ में जीवन रेखा जितनी बारीक और लंबी होगी उतनी ही अच्छी है, और ज़्यादा मोटी जीवन रेखा अच्छी नहीं मानी गई है, मीडियम जीवन रेखा अच्छी मानी गई है। तो आप जीवन रेखा को समझ चुके हैं और इस जीवन रेखा को आप अपने जीवन में अप्लाई कीजिए और कमेंट में बताइए कि आपकी जीवन रेखा कैसी है, आपकी जीवन रेखा पर कोई ट्रायंगल बना है या नहीं बना है, आपकी जीवन रेखा को कोई राहु रेखा काट रही है या नहीं काट रही है, किस अवस्था में काट रही है, इसका क्या आपको बेनिफिट देखने के लिए मिल रहा है। अगर आपकी जीवन रेखा को राहु रेखा काट रही है तो आप एक काले श्वान को, कुत्ते को शनिवार के दिन जलेबी खिलाइए, इससे ये ठीक हो जाएगा, यानी कि जो आपका दुष्प्रभाव है वो कम हो जाएगा। तो जीवन रेखा के बारे में अब हम जान चुके हैं। अब चलते हैं अगली रेखा की ओर, जो है हृदय रेखा। हृदय रेखा हमारे जीवन में क्या दर्शाती है, चलिए जानते हैं। साथियों, हृदय रेखा सबसे पहले आप जानिए कहाँ पर होती है। हृदय रेखा हमारे बुध पर्वत के नीचे से निकलकर बृहस्पति पर्वत के लिए जाती है, जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। कुछ विद्वानों का ये मानना है कि ये बृहस्पति पर्वत से बुध पर्वत की ओर आती है, लेकिन ऐसा नहीं है, ये बुध पर्वत से बृहस्पति पर्वत की ओर जाती है। हृदय रेखा से हम अपने जीवन के बारे में क्या जान सकते हैं, सामने वाले के जीवन के बारे में क्या जान सकते हैं, तो समझिए। सबसे पहले जीवन रेखा से हम अपने व्यक्तित्व के बारे में, अपने विचारों के बारे में, अपने हृदय के बारे में और साथ में बहुत कुछ जान सकते हैं, कोई हमें गंभीर बीमारी हृदय की तो नहीं होगी, हार्ट अटैक जैसी बीमारियों का पता हम जीवन रेखा से चला सकते हैं। हृदय रेखा से हम पता लगा सकते हैं कि हम किसी के साथ बिजनेस डील कर रहे हैं तो वो व्यक्ति कोई फ्रॉड तो नहीं है, उसका कोई निजी स्वार्थ तो नहीं है, कहीं वो हमें धोखा तो नहीं देगा। उसके लिए आप उसकी हार्ड लाइन देख सकते हैं। यदि उनकी हार्ड लाइन बुध पर्वत से निकलकर बृहस्पति पर्वत तक जा रही है या शनि बृहस्पति के बीच तक जा रही है तो वो एक बहुत ही ग्रेट व्यक्ति है। वो ग्रेट व्यक्ति आप भी हो सकते हैं, वो ग्रेट व्यक्ति हम भी हो सकते हैं, वो आपके परिवार में कोई भी हो सकता है। ऐसे व्यक्ति को कभी भी परेशान नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसे व्यक्ति अपनी बात कम शेयर करते हैं और देखने के लिए मिलता है ऐसे लोग बहुत आदर्श व्यक्ति होते हैं, उनका चरित्र बहुत अच्छा होता है। ऐसे लोग सोच समझकर बात करते हैं और जहां भी वो अपनी बात रखते हैं उसकी हर कोई वैल्यू रखता है। लेकिन ऐसे लोगों का दिल बहुत लोग तोड़ते हैं, वो जिस पर विश्वास करते हैं वो उनका दिल तोड़ देते हैं। यदि आपकी हार्ड लाइन आगे जाकर यदि शनि पर्वत तक रुक गई है, ऐसी हार्ड लाइन व्यक्ति को स्वावलंबी बनाती है। ऐसे लोग मेहनत तो काफी करते हैं लेकिन उसमें एक समस्या आती है, ऐसे लोग लालची और स्वार्थी बहुत होते हैं, तो अपने स्वार्थ के चक्कर में एक बार तो वो चालाकी किसी के साथ कर देते हैं, तो ऐसे में अगली बार उनकी चालाकी पकड़ी जाती है। तो आपकी हार्ड लाइन ऐसी तो नहीं है, आप जरूर बताएं। और वैसे ऐसी बातें लोग बताते नहीं हैं, लेकिन आप बता सकते हैं, उसके लिए हम आपको उपाय बता देंगे। यदि आपके हाथ में इस प्रकार की रेखा है तो आप किसी के साथ धोखा ना करें, आप उसका हक उसको पूरा दें। ये रेखा आपका कुछ नहीं कर पाएगी, क्योंकि कर्मों के आधार पर भी रेखाएं बदलती हैं। अब यदि हार्ड लाइन को कोई राहु रेखा काटे तो भी समस्या बनेगी, हार्ड लाइन को सूर्य रेखा काटे तो भी समस्या बनेगी। अब ये सूर्य रेखा कहाँ होती है ये भी हम अगली वीडियो में जानेंगे। इसके बीच में आप जान लेते हैं मस्तिष्क रेखा के विषय में। मस्तिष्क रेखा हमारे हाथ में मंगल पर्वत से निकलकर चंद्र पर्वत की ओर जाती है। ये व्यक्ति में कितना दिमाग है, उसके बौद्धिक स्तर कैसा है, उसकी सोचने की शैली कैसी है, वो कलात्मक है, रचनात्मक है, वो किस प्रकार का व्यक्ति है, हम सब कुछ उसकी मस्तिष्क रेखा से जान सकते हैं। मस्तिष्क रेखा जीवन में यात्राएं करवाती है, एजुकेशन दिलाती है, व्यापार करवाती है, नौकरी दिलाती है, बहुत कुछ हमें जीवन में, क्योंकि हम मस्तिष्क के बल पर ही तो कार्य करते हैं। तो हाथ में एक अच्छी मस्तिष्क रेखा का होना बहुत जरूरी है। इसके लिए हम अगली वीडियो में बहुत कुछ आपको बताएंगे। और हमारे हाथ में एक मुख्य रेखा होती है भाग्य रेखा। भाग्य रेखा मणिबंध से निकलकर सीधा शनि पर्वत की ओर जाती है और यदि इसमें कोई टूटी हुई या फिर कटी हुई रेखा ना हो तो ऐसे लोग बहुत भाग्यशाली होते हैं, ऐसे लोग लग्जरी लाइफ जीते हैं। उसके लिए आपका शुक्र पर्वत और अच्छा होना चाहिए। यदि ये शुक्र पर्वत अच्छा है तो भूमि भवन वाहन का सुख आपको मिलेगा। और यहाँ पर छोटी वाली उंगली के नीचे, जिसको हम बोलते हैं कनिष्ठ, कनिष्ठिका के नीचे बुध पर्वत होता है। ये बुध पर्वत यदि उठा हुआ और गुलाबी है तो आपको अमीर बनने से कोई नहीं रोक सकता, आपको एक विद्वान व्यक्ति बनने से कोई नहीं रोक सकता, आपको ज्योतिष सीखने से कोई नहीं रोक सकता। देखिए साथियों, यदि आप हमसे पर्सनल अपनी कंसल्टेशन लेना चाहते हैं, अपने विषय में परामर्श लेना चाहते हैं, अपने बारे में जानना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर नंबर दिया हुआ है, आप उस पर संपर्क करें। साथ ही में यदि आप एडवांस में hastrekha सीखना चाहते हैं तो हमारा एक ऐप है, हम उसका लिंक आपको देंगे और आपको अपना कोर्स भी प्रोवाइड करवाएंगे।
जो 50% ऑफ में चल रहा है। यदि आप हमसे एडवांस में hastrekha सीखना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर हमें एसएमएस करें और कहें कि हम आपका कोर्स सीखना चाहते हैं, आपका कोर्स लेना चाहते हैं, तो हम आपको कोर्स भी प्रोवाइड करवाएंगे। हम आपके लिए हर वो चीज़ करने के लिए तैयार हैं जिससे आप hastrekha सीखें। और इसी तरीके से फ्री Wavenar हम आपके लिए लाते रहेंगे। अभी तो 3 ही रेखा हुई हैं, अभी तो हजारों रेखा बाकी हैं, अभी 9 ग्रह बाकी हैं, अभी 12 राशि बाकी हैं, अभी 27 नक्षत्र बचे हैं। अभी तो अभी क्या-क्या आपको सिखाना है, अभी ये उंगलियों के विषय में बताना है, हथेली के विषय में बताना है, आपको सभी कुछ बताएंगे, तिलों के बारे में बताएंगे। बस आपसे एक चीज की डिमांड है, आप इस वीडियो को शेयर करें, आप इस वीडियो को लाइक करें, हर उस जरूरतमंद व्यक्ति के पास इस वीडियो को पहुंचाओ जो hastrekha सीखना चाहता है। फ्री ऑफ कास्ट हम hastrekha उसको सिखाएंगे। इसी तरीके से Wavenar लाएंगे। राधे राधे, जय हिंदू राष्ट्र, जय सनातन धर्म।